ऐसे में जहां एक तरफ भारतिय जनताप पार्टी ने एक बेहत बड़ा दाव खेल दिया है लेकिन दूसरी ही तरफ कॉंग्रेस नेतार राहुल गांधी ने भी इस दाव के बीच यहां पर एक जबर्दस्त फैसला ले लिया है दरसल आपको बता दे कि आगामी लोगसभा चुनाव को मत्य नजर रखते हुए अब यहां पर महागटवंदन इंडिया की तरफ से कई एहम फैसले भी लिये जा रही है बात यहां पर की जाए पी एम ओदी के मास्टर स्ट्रॉक के बारे में लोगसभा में जिस तरह से सदन पटल पर रखा गया महिला आरक्षड बिल जो दोनों ही सदनों में पास कर दिया गया है लेकिन जहां एक तरफ भात ये जनता पार्टी अपनी ही पीट थपथपा रही थी वहीं दूसरी ही तरफ देखा गया कि बीजेपी सांसद के एक वीडियो ने ही माहौल पूरा पलट कर दिया हम बात कर रहे हैं यहां पर बीजेपी सांसद रमेश विधुडी के बारे में जिन्होंने बसपा सुप्रीमो मायवती को यहां पर देखा जाए एक बेहत बड़ी चुनोती देदी है क्योंकि यहां पर जिस तरह से बसपा सांसद दानिश अली पर जिस तरह से उन्होंने ज लेकिन इसी बीच यहां पर दानिश अली को जप्पी देते हुए नसर आए हैं राहुल गांदी और ऐसे मैं राहुल गांदी ने एक बेहत बड़ा दाव खिल दिया है नमस्कार मैं प्रांशी रठोर और आप देख रहे हैं निक्स्ट नाइन न्यूस दरसर आपको बता दें कि लोगसभा चुनाव को मद्दे नज़र रखते हुए 26 सराजनितिक दल एक जुट हुए और 26 सराजनितिक दलों ने एक जुट होकर मोधी सरकार को बीजेपी खैमे को चुनोती दी है कि इस बार 2024 में लोगसभा चुनाव में भारती जनता पार्टी नहीं बलकि महागठबंदन की जीत होगी राहुल गांदी भी ये साफ कर चुके हैं लेकिन इसी बीच यहां पर सभी की नजरे टिकी हुई है कि आखिरकार बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायवती का क्या फैसला बदलता हुआ नजर आएगा या फिर नहीं और इसी बीच यहां पर वीजेपी सांसद दानेश अली से जिस तरह से मिलने पहुचे राहुल गांदी उन्होंने पूरी पूरी बाजी पलड़ती है सबसे पहले आपको दिखाएंगे एक रिपोर्ट और इस रिपोर्ट के जरिये बताएंगे कि किस तरह से माहौल गर्मा गया है जब सदन में रमेश बिधुडी ने जिस तरह से अमर्यादित शब्दों का इस्तमाल किया यहां पर दानिश अली के लिए देखिज़न क्या बातचीत आपकी होई मुलाकात होई सब्सक्राइब कि मांग चल रही है राहूल जी कल सदन में नहीं थे मेरा तो मॉबाइल भी मन था मेरी किसी से बात में वो खाली सॉलिडैरिटी के लिए मेरा हौसला बुलंद करने के लिए वो यहां आए कि अपने आपको अकेला मसेजम जीए इस देश के का हर वो व्यक्ति जो देश के लोकतंत्र में विश्वास रखता है वो आपके साथ ख़़ा है और क्या कुछ कां से लिए और वीके वार गुलिजक का उल्होंने इतने ही कहा कि इसको दिल पर मत लीजिए अपनी सेथ का ख्याल आज नि वाली बाई है डिल पल्लगने वाली बात है आज दिनबर काफी होच्चर होती रही आपने प्रस्क्राम से कुंकि उसके बाब भी उधी चांगी राज़ा हो एक पतिक्री आई और विपक्षेदलों ने काफी प्रोज भी किया है व्याद का मांग की जारी है लगने करें कि अब आप जब शाया हो गई है किस तरह से इस प पूरा विपक्ष की सॉलिडेरिटी मेरे साथ है और मैं अकेला नहीं हूँ वो जो हमला है वो मेरे उपर अकेले के उपर नहीं है वो खालीदानिश अली के उपर वह हमला इस लोकतंत्र पे है वो हमला सम्मिधान पे है वो हमला जो नफरत की दुकाने सबकों पर लगती थी वो अब नफरत की दुकान इस अमरतकाल में इस नए भारत के नए संसत के परीसर में लगनी शुरू हो गई इसका मुझे अफसूस है अगर उदर से कारवाई नहीं होती तो क्या कोई लीगल एक्षन भी कोई फुलिस में लिके श्कायत भी या कुछ ऐसा तेखे मैं उस सब में नहीं जा रहा है मैं सिर्फ इतना मैंने जो मेरी मां या जो मेरी शिकायत लोग सब आद्यक्ष हमारे संग्रक्षक हैं वो एक इंस्ट्यूशन है वो पद जो कल की भी जो वहाँ लोग सबा में जो टिपणी रमेश बिदूरी जी की तरफ से हुई शायद पूरा वीडियो देखिए उसमें शुरू में उन्होंने जो अभदर भाशा का प्रियोग किया वो प्रधान मंत्री जी को लेकर के रेफरेंस में किया जिसका मैंने विरोध किया कि प्राइम निस्ट्यूशन आप नहीं कर सकते इस भाशा का प्रियोग कि उसका मैंने विरोध किया जिस पर वो रियक्ट किये कि क्या प्रधान मंत्री के इंस्ट्यूशन को इसकी इस्ट पर करार रहे उस पर मेरा खड़ा होना भाश्पा के सांसत को बुर बुरा लग गया और भाश्पा के वरिश सांसत पीछे से बैठ करके जो है में स्थत है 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 एक और भी हमने तश्मीं देखी जिस वक्त रवी विदुडी जी बोल रही थे उस वक्त डॉक्र हर्श वर्दन जो जिल्ली से ही उनके साथ की सांसत भी है वो जो है मुश्पार रहे है तो यही तो मैं कह रहा है कि मुझे अफसुस मैं जो राद पर नहीं सो पाय है मेरे जो मतलब मैं बेहन नहीं कर सकता अपनी पीड़ा को आपके साथ हैं सब लोग और देश साथ है यह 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 जो हुआ है कि यह मेरे इंडिवीज्वल नहीं आप आप इस देश में अमरतकाल में क्या हमारे पुर्खों ने इसलिए आजादी इस मुल्कों दिलाई थी इस तरीके से टार्गेट करेंगे जब संसथ के अंदर पारलिमेंट के अंदर यह वेवार है तो आम आदमी के साथ जो गाउंधियात में रहता है जो कजबे में रहता है उसके साथ कैसा क्या वेवार होगा इन लोगों का यह बड़ा सवाल है और हम mother of democracy कहते हैं अपने मुल्क को पूरी दुनिया के सामने शर्मसार करने का काम किया है कि अब यह उनके नेत्रत्व का काम है कि क्या करते हैं और कॉंग्रेस के बाद पार्टी ने कि चिशी से संपर किया है इसका नहीं बता दिए वह बाद ट्वीट आया है मैंने सुनाया तो इसके बाद वह जो आप जो रुक के बोलागी रुप जाये पीछे बिचे बिचे मैंने जो भी था मैंने पूरा दिन मैं इंतजार करता रहा कि अधरने लोग सब अध्यक्स जी शैद ऑफिस आएंगे वो नहीं आपाई ऑफिस किसी कारण वाच तो मैंने जाकर के दो बजे फिर उनके ऑफिस में वो इसे अपनी शिकायत प्रिविलेज नोटिस दे दिया है अब उस पर क्या कारवाई होती है क्योंकि देखा है पूरे देश ने कि किस तरीके से पिछले सत्र में लीडर ऑफ ओपोजिशन को सस्पेंड कर दिया विदिन मिनिट्स तो क्या वो घटना और कल की घटना उसका वजन तोलने के बाद कि किस में कितना वजन था उस हिसाफ से एक्शन होना चाहिए ये मुझे बरोज़ आपने देखा कि किस तरह से यहाँ पर दानिश अली के लिए जिन शब्दों का इस्तमाल किया गया है उसके बाद से लगातर मांग यहीं उठ रही है कि जल से जल कड़ी कारवाई की जाए लेकिन राहुल गांदी ने जिस तरह से दानिश अली से मुलाकात की है क्या ये एक बड़ी पहल देखने को मिल रही है मायवती के समर्थन में सवाल यहां पर रहेगा निउस रूम में बैठी हुए तमाम सहिय जाने के सबसे पहले हमारे सहियोगी दौलत से कि आखिरकार उनका क्या कुछ कहना रही है दौलत जैसा कि आप जानती है कि रमेश भिदूडी ने क्या कुछ कहा और ऐसे में अब यहां पर क्या राहुल गांदी जिस तरह से दानिश अली से मिलने पहुचे है क्या यहां पर पार्टिसिपेट इंडियालाइंस के साथ नहीं करेंगे लेकिन जब से दानिश अली के ओपर जिस तरह के से संसत भवने हमला हुआ जिस तरीके से दुर्वागे पूर्ण वह भासा बोली गई बीजैपी संसत दौरा तो बिलकुल यहां पर लगता है कि अब सपोर्ट करने सब्सक्राइब दानियालाइंस के तो बिलकुल इनडियालाइंस के लिए जूट होना चाहता जिसमें बाड़ा साथ वो कियांपर मांगते वे नजर आ रहे हैं कि यहांपर देखा जाए बीयास पी का साथ आखिरकार कॉंग्रेस को क्यों जरूरी है क्योंकि यहांपर डलित वोट-वेंग की बात आती है और डलित वोट-बेंक को भफूबी संभालते हुए नजर आती है मायवथी। हमने हाल ही में देखा कि घोशी विधान सभा सीट पर जो उप्चुनाब हुए बहां पर मायवती ने अपने प्रत्याशी को आगे नहीं किया लेकिन देखने को ये मिला कि मायवती के एक और वोट बैंक को संभालते हुए अखलेश यादब नज़र आए और यहां पर सपा की किये गए है कि बीदे पिछले महीने प्रेंगा गांधी वाट्रा ने मुलाकात कि मायवती से और राहूल गांदी का दानिश अली की तरफ रुप करना और दानेश अली का कि उन्हें राहुल गांदी का समर्थन मिल चुका है, महा गटवंदन इंडिया उनके साथ खड़ा हुआ है, तो ऐसे में क्या वाकई में यहाँ पर एक बड़ी कोशिश जिस तरह से की जा रही है, क्या मायवती का फैसला पल्टेगा, सवाल यहाँ पर रहेगा प्रग्या से क कि आखिरकार वह क्या कुछ कहना चाहेंगी, जैसा कि प्रग्या आप भी चानती है, कि मायवती जो एलान कर चुकी हो, उसके बाद से यहाँ पर उन्हें मनाना काफी मुश्किल माना जा रहा है, बार बार यही कहा जा रहा है, कि मायवती इस गठवंदन की तरफ रुखने क करेंगी, क्या राहुल गांधी की रणनीती और प्रैंका गांधी की रणनीती यह रंग लाएगी, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए, चंदर शेखर आजाद जो अखिलेश यादर की पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं, और दूसरी ही तरफ यहाँ पर जैन चौधरी भी अब होता हुआ नजर आ रहा है, सबसे पहले अगर मैं बात करो तो हमने देखा था कि इस तरीके से अध्यादेश के मुद्दे खुलीकर अर्विंद केश्रिवाल के साथ पॉंग्रेस ने हाथ मिलाया, समर्थन किया, हाला कि वो लोग सभा चुनाव में साथ होंग या नही इस पर हामी नहीं भरी थी, वहीं मनिपूर का किसा आप सभी जानते के मनिपूर हिल्था को लेकर जिस तरीके से ये तमाम चीजे हम सभी ने देखी, तो कहीं न गई, मुझे ऐसा लग रहा है कि मायवती भी इस चीज़ को समझ रही है, कि इस वक्त वो विपक्षर से हाथ म समर्थन में बोलना इस बात को रिशारा कर रहा है कि हो सकता है, आने वाले समय में मायवती अपना फैसला बदल दें। आने शली का साथ दिया है, ऐसे में क्या यहां पर रुख बदलता हुआ नजर आ सकता है, अब डिमपल यादव और अखलेश यादव का क्या वाकई में मायवती यहां पर नरम दिल होती हुई नजर आई है, जिस तरीके से अभी तक मायवती का जो रुख रहा है, वो सीधा नजर आएंगी, वो बात अलेग है कि कई मुद्दो पर कुछ पार्टिया जो है, वो एक दूसरे का साथ देती हुई नजर आती है, वो भी तब जब उनका दुश्मन एक हुता है, हमने देखा है कि भारती जनता पार्टि के खिलाफ यहां पर कॉंग्रेस सपा का साथ देत बीसपी कबी का बहार साथ देती है, लेकिन बीसपी मायवति का बहार जब बयान आया, तो उनके उपर कार्या या कोई एक्शन नहीं लिया गया और उसके लिए वो चंता जनक है, और यहां पर कॉंग्रेस पार्टि का कह रहे है, इंदिया का खिमा क्या क्या रहा है, वो भ पार्टियों को जो दुश्मन है वो एक है यानि कि जो विपक्ष में बैठा है मुझी सरकार लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि जैसे इंडिया गडबंधन बनाए वह बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है लेकिन जहां तक आप मायावती का सवाल कर रहे हैं मुझे लगता है लेकिन मायावती अभी इस पर stronghold रखके यह चल रहे हैं कि मुझे अभी कहीं नहीं जाना है मुझे अकेले ही चलना है बलकि अकेले जाके वो हारेंगी भी उतरी सीटे वो नहीं लापाएंगी या उतना उनका नाम नहीं हो पाएगा तब वो इंडिया गडबंधन में हुग लेकिन फिर भी वो एकला चलो कि जो नीती अपना रही है उस पर वो काया में और वो उस पर नहीं बदलने हो आखरी को सवाल रहेंगे यहां पर हमारी सहयोगी रितिक से कि आखिर कार वे क्या कुछ कहना चाहेंगे जिस तरह से रितिक आपने देखा है जमीनी स्तर पर जु पूरी-पूरी कोशिस जिस तरह से कर रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं वह पिछड़ती हुई नजर आ रही हैं तो ऐसे में यहां पर अर्वेंद केजरिवाल ने भी कहा था राहुल गांदी के लिए कि जब उनकी सांसदी रध होई था हम उनके साथ हैं लेकिन लोगकंत्र खत गठवंदन में शामिल नहीं हो रहे हैं तो उससे उनको फायदा क्या है पहले तो यह कहा गया कि यहां पर चंदर सेखर आजाद और मायवत्ती मिलकर जलतों के बोर्ट बैंक को एखटा करने का काम करेंगे लेकिन इसके बावजुद भी आपने देखा कि अभी चंदर सेख लेकिन को पता था कि अगर राहूल गांदी से मुलकर करतें तो इसमेड हो ने जरॢ़िक किया जा रहा रहा जा जा रहा हैं तो मुझे लगता है जरूर आने वाले समयमे जेही निकार पर इंडिया गटवंदन के बीच और बस्पा के बीच लेकिन दूसरी ही तरफ यहां पर मोधी सरकार है जो एक एक करके देखा जाए कई नेता को सस्पेंड यहां पर जिस तरीक से किया जा रहा है तो आखिरकार इसको लेकर आप क्या कहेंगे अपने ही नेता को यहां 15 दिन क रहा दियो पर साथा कशबबात ही नेता होटता है नेता होता है है अब यह संपत्ति है अब बिदूरी कि हम लोग बात करता है समझना पड़ेगा कि बिधुरी भाजवा पार्टी की नेता हैं और यह कहा जाता है कि उनको भी बाहु वली की संग्या दी जाती है दिल्ली मुनको क्या रॉब रहा तो आप सभी ने देखा तो मुझे लगता है कि यहां पर मुका नहीं देना चाहिए साप तरो बरखास्त कर कि यह क्या सोचते हैं आपने किन शब्दों का उपयोग किया आपने धरम को लेकर किस तरीके की बात है कि वह गाली नहीं थी मुस्लिम समयदाव को टार्गेट करने का ही था कि आपको दिखाने का कि आप कौन हो तो मुझे लगता है कि पहले इस बिबात को खत्म करने के लि जैसा कि यहां पर तमाम सहयोगी ने खुल कर अपनी बात रखी है और एक बार फिर से बात यहां पर आचुकी है लोकतंत्र को लेकर तो ऐसे में क्या यहां पर मोदी स्थरकार निस्पक्ष फैसला लेती हुई नजर आएगी साथ ही पता चलेगा लेकिन आपकी क्या को चुराय प्रतिक रिया है इस यहां इस मुद्धे पर और इन रणीतियों पर कॉमेंट सेक्शन में आप अपनी बात खुल कर रख सकते हैं फिलहाल के लिए हम चलते हैं बागी की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहें न आपकी24 वरतिक के लिए व्यागने नि हम इस यह है